Hello friends, welcome to Pallavi's kitchen. दोस्तों, आज हम बनाएँगे मुंबई का फेमस street food जिसका नाम है Pav Bhaji Toast, पर थोड़े अलग अंदाज में। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं। Pallavi's Kitchen के सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए channel को subscribe करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। सबसे पहले हम आधा कटोरी सफ़ेद मटर लेंगे और इन्हें कम से कम चार घंटे भिगोकर रख देंगे। चार घंटे बाद मटर फूल गए हैं और अब हम इन्हें दो बार साफ पानी से निकालकर अच्छे से धो लेंगे। और अब इन्हें कुकर में डाल देंगे। मटर के साथ दो कटोरी पानी भी हम डालेंगे। साथ ही में एक बड़ा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हींग डालकर पाँच से छः सीटियाँ देकर हम मटर को बॉईल कर लेंगे। दोस्तों, मटर एकदम अच्छे से बॉईल हो चुका है और अब हम भाजी बनाना शुरू करेंगे। पैन में सबसे पहले एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और साथ ही में एक बड़ा चम्मच बटर भी डालेंगे। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा थोड़ा भुन जाने पे हम इसमें डालेंगे एक प्याज जो कि हमने बारीक काट लिया है। प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन होने पर इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है। इसे थोड़ा सा चला लेंगे। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसे भी दो मिनट अच्छे से पका लेंगे ताकि इसका कच्चा स्वाद निकल जाए। अब इसमें डालेंगे एक हरी शिमला मिर्च जिसे हमने बारीक काट लिया है। इसके बाद आधा कटोरी गोभी जिन्हें हमने बारीक काट लिया है। इसके बाद आधा कटोरी गाजर जिसे हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। इसके बाद कलर के लिए हमने यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच क्रश किया हुआ बीट रूट। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे। बीट रूट से भाजी में बहुत ही सुंदर रेड कलर आ जाता है और बीट रूट होता भी बहुत हेल्दी है, तो हम कलर की जगह यहाँ पे बीट रूट का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ हमने जो सब्जियाँ ली है, आप उनके अलावा अपनी पसंद की और भी कई सारी सब्जियाँ इसमें डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम दो बड़े टमाटर जिन्हें हमने बारीक कट कर लिया है और अब सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। इसके बाद दो छोटे चम्मच नमक डालेंगे और सभी चीज़ों को फिर से मिला लेंगे।
इसमें डालेंगे आधा कटोरी पानी और एक बार अच्छे से मिक्स करके ढक्कन रख के हम पाँच मिनट इन्हें पका लेंगे। पाँच मिनट बाद हम देख सकते हैं हमारी सभी सब्ज़ियाँ पक चुकी है। अब इसमें डालेंगे दो बड़े आलू जिन्हें हमने बॉईल करके मैश कर लिया है। इसके बाद सफ़ेद मटर जो हमने बॉईल किए थे वो भी इसमें डाल देंगे और अब सभी को अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच पाव भाजी मसाला और मिक्स कर लेंगे। इसमें आधा कटोरी फिर से पानी डालकर हम ढक्कन रखकर दो मिनट इसे पका लेंगे ताकि मसाले अच्छे से सब्जियों के साथ अब्जॉर्ब हो जाए। दो मिनट हो गए हैं और भाजी पक चुकी है। इसे अब मैशर की मदद से मैश कर लेंगे। तो ये भाजी बनकर एकदम तैयार है। गैस की फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे। और अब अंत में इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ी सी फ्रेश धनिया और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब पाव को बीच से कट कर लेंगे। यहाँ मैंने बड़ा वाला बन लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह छोटे वाले पाव भी यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर एक लेयर लगाएँगे भाजी की और इसी तरीके से दूसरा पाव भी तैयार कर लेंगे। अब इसके ऊपर जाएगी एक लेयर मोज़रेला चीज़ की। इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी फ्रेश धनिया और थोड़े से मिक्स्ड हर्ब्स। अगर मिक्स्ड हर्ब्स अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह ब्लैक पेपर पाउडर और साथ में नमक भी डाल सकते हैं। तो ये बनकर तैयार है हमारा पाव। अब पैन में डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच बटर और इसे पूरे पैन में स्प्रेड कर लेंगे। गैस की फ्लेम एकदम लो पे रखेंगे और ये पाव हम थोड़े से टोस्ट कर लेंगे। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं कि पाव हमारे एकदम रेडी है तो अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए हमारे पाव
ये पाव नीचे से एकदम क्रिस्पी और ऊपर से एकदम मॉइस्ट है और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty है। तो आप भी एक बार इसे बना के देखिए और comment करके मुझे बताइए कि आज की recipe आपको कैसी लगी।
ये बच्चों के लिए तो बहुत ही स्पेशल डिश है और एकदम यूनिक है। तो आप भी इसे खाइए और मुझे comment.
मैं मिलूँगी नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।